Hello Shooters आज हम बात करेंगे सिर्टोद किन-किन मैशों को इ किसा मैशों को और किस किसे मैशों को नहीं और जाहिए नाशनुन रभी को पतल आप जाती элем जिसके अंदर आप प्लियजीवलme Linkedl Jim सभी अपको खेलना चाहिए- केवल और केवल National Rifle Association यही है जो सारे मैशों को ट्रांसबेशी से करवाती है बाकी जो मैच है जिसमें मैं एक मैच आपको बिताता हूँ कि सीबीशी के दवारा इस मैच को आपको नहीं गहलना चीए क्यूक्कि सीबीशी ने खेलो इंडिया के अंदर जिन बच्चों को इस बात भीज़ा है वो बिलकुल भी डिजर्ब नहीं करते थे उन्होंने अंडर 19 के बच्चों को बेजा है उनके लिए सीबीशी के लिए अंड यूधानिज के बीच में हैं. जब कि Under 19 में अगर हम बात कर तो Under 14 और Under 17 जो बच्ची है अगर उन्होंने उससे ज्यादा स्कोर माला हो तो वो भी लीजिवल हुतने हैं. तो CBSC ने जो अंडर 14 और 17 के बच्चों ने जिन्हों ने अंडर 19 के बच्चों से जाला स्कोर मा रहा है, उनको भेजा ही नहीं, उनको बिल्कुल दर किनार कर दिया, उन्होंने नाशनल राइफल एस्टेशेशन का जो रूल है, जो सब यूथ कैटेगरी का बच्चा है, अग को भी उन्होंने दर किनार कर दिया है, तो CBSC के दवारा जो इस्वार क्राइटीरिया जो चूज किया गया है, खेलो इंडिया के अंदर, उन्होंने उसमें बिल्कुल भी ट्रांस्वेंसी नहीं दिखाई है, तो इसलिए अपने बच्चों के मनोवल को ना तोरने के लिए, कि वो उनका मनोवल कम हो, तो आप CBSC वाले मैच के अंदर नेक्स्ट येर मत पाटिस्पेट कीजिए, आप जो भी नाशल राइफल आश्येशन के मैच करा जाते हैं, उनके अंदर बर चलकर पाट कीजिए, क्योंकि सिरफ और सिरफ नाशल राइफल आश्येशन के अंदर ही जो मैच करा जाते हैं, वो ट्रांस्परेंसी वाले मैच होते हैं, और अब ऐसा टाइम आ गया है कि एक शूटर, जो शूटर को जो प्रोब्लम्स आती हैं, जैसे ये CBSC का मैच हो गया, या बाकि कोई भी लोकल मैच हो गया, अगर उसके अंदर हमको कोई प्रोब्लम आती है तो मेरे घ्राउस से National Rifle Association को एक शूटर के लिए भी एक हल्प लाइन नमबर या एक हल्प डेक्स देना चाहिए, जिससे वो अपनी प्रोब्लम्स को शेयर कर सके और उनकी प्रोब्लम को स्वोल आउट किया जा सके, थैंक्यू